हाई, ज्यौमातादी, दिस इसकावीता भक्तियानी, आज हम बनाएंगे आलू कचालू चाट आलू कचालू, कचालू मतलब अर्भी, यास, आलू कचालू चाट बहुत ही अच्छा और फटा फट बन जाता है ये बहुत ही टेस्टी रहता है, यम्मी रहता है हमें पहले आलू और कचालू दोनों को बॉइल कर देना है और उसे छिल लेना है उसे पील करके उसे बड़े-बड़े पीसिस में काटके रखना है चटनी के लिए हमें चाहिए इमली, गुड, सॉल्ट, नमक और लालमिच का पाउडर और ड्राई मसाले में हमें चाहिए चाट मसाला, काला नमक, जीरा मसाला, लालमिच पाउडर और थोड़ा धनिया गार्निश के लिए अभी हम तैयारी चालू करेंगे हमने आलू-कचालू को छील के टुकडों में काट लेना है और चटनी की तैयारी करनी है चटनी को भी बॉयल करने रख देना है एक ग्लास पानी डाल के और आलू कचालू को हमने थोड़ा सा बटर डाल के थोड़ा सोथे कर लिया है क्योंकि अर्भी थोड़ी चिप चिप रहती है इसलिए हमने उसे थोड़ा सा ड्राइ कर लिया है और पटैटो को भी ड्राइ कर लिया है तो ये थोड़ा अच्छे से बनता है अभी हमने इसमें सब ड्राइ मसाले पहले अच्छे से मिक्स कर लेने है और चटनी को भी छान के हमने रेडी करके रखना है और पहले अच्छे से इसमें ड्राइ मसाले अड़ कर देने है और उसके बाद हमने एक लिम्बू का जूस उसमें डाल देना है और उसके बाद हमने उसमें चटनी एड़ कर देनी है लिम्बू का जूस ऑप्शनल है अगर जादा खटा नहीं चाहिए तो आप नहीं डालिए और ये हमारी यमी चाट is ready to eat इसे अच्छे से फोक लगाके या टूथपिक लगाके आप सर्व कर सकते हैं ये बहुत ही यम्मी दिखती है इसमें हम बहुत सारी चीजें एड़ उन भी कर सकते हैं मैंने खाया हुआ है ये देली साइड में उसमें मूली भी आड़ करते हैं बट आज हमने बनाया है आलू कचालू चाट So I'll be back soon with new dish Till then enjoy